Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys SEO course के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट ऑल टेक्स्ट। बहुत ही डिटेल में गाइस हम लोग समझने वाले हैं ऑल टेक्स्ट क्या होते हैं, किस तरीके से काम करते हैं, कहां पर हमें ऑल टेक्स्ट दिखते हैं, मतलब अगर किसी इमेज का हमें ऑल टेक्स्ट देखना है तो किस तरीके से हम देख सकते हैं, अगर हमारी कोई इमेज है और उसके लिए हमें ऑल टेक्स्ट लिखना है तो किस तरीके से हम लोग ऑल टेक्स्ट लिख सकते हैं, क्या उसके लिए बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं, किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए ऑल टेक्स्ट के रिस्पेक्ट में। और उसके बाद हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स भी देखेंगे, जैसे एक इमेज हम लोगों ने ले ली और देखा कि उसके लिए एक बेहतर ऑल टेक्स्ट किस तरीके से लिखा जा सकता है। इन सारी चीज़ों को इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम लोग एक्सप्लोर करने वाले हैं। तो ऑल टेक्स्ट से रिलेटेड सारे ही डाउट्स आपके इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर कवर हो जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो शुरुआत करते हैं हम लोग हमारी बेसिक डेफिनेशन से करते हैं कि ऑल टेक्स्ट का मतलब क्या है। गाइस मैंने कई बार देखा है बहुत सारे लोग ना ऑल टेक्स्ट को ही ऑल टैग बोलते हैं, जो कि टेक्निकली इनकरेक्ट है, बिल्कुल इनकरेक्ट है। आप ऑल टेक्स्ट को ऑल्ट एट्रीब्यूट बोल सकते हैं, ऑल्ट डिस्क्रिप्शन बोल सकते हैं, बट ऑल्ट टैग नहीं बोल सकते। तो अगर हम बेसिकली डेफिनेशन की बात करें तो आप देख सकते हो मेरे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर, an alt tag is also known as alt attribute and alt description is an HTML attribute applied to image tags to provide a text alternative for search engines. Guys, कई बार ऐसा होता है कि सर्च इंजन्स के बॉट जो हमारे वेब पेज के ऊपर आते हैं और हमारे वेब पेज के कंटेंट को स्कैन करते हैं या उसको रीड करते हैं, क्योंकि सर्च इंजन जो इंडेक्सिंग करेगा वो इसी बेसिस पे करेगा कि हमारा जो कंटेंट है वो किस बारे में है या हमारे वेब पेज के ऊपर क्या कंटेंट है। तो गाइज हम बहुत सारे एफर्ट्स इस बात के लिए करते हैं कि हमारे कंटेंट के बारे में ना बेहतर से बेहतर तरीके से जो है बॉट को पता चल जाए, या जिस भी चीज़ के बारे में हमारा कंटेंट है वो परफेक्टली बॉट तक उसका मैसेज पहुंच जाए, बॉट को ये पता चल जाए कि हमारा कंटेंट किस बारे में है। जितनी जल्दी और जितने अच्छे तरीके से ये बॉट को पता चल जाएगा उतने सही जगह पर हमारा जो वेब पेज है वो इंडेक्स हो जाएगा, हमारे वेब पेज का जो टेक्निकल SEO वो उतना स्ट्रांग हो जाएगा और फिर हमारे वेब पेज की रैंकिंग में भी हमें हेल्प मिलेगी। ये हमारा बेसिक पर्पस होता है। तो जब कभी भी किसी भी सर्च इंजन का कोई भी बॉट, अब यहां पर अगर हम सर्च इंजन की बात ना भी करें तो जैसे टूल्स के भी बहुत सारे बॉट होते हैं, जैसे आरएफ का अपना बॉट है, जैसे मॉज का अपना बॉट है, उसी तरीके से जो बहुत सारे टूल्स है, SEMrush है उसका अपना बॉट है, वू रैंक है उसका अपना बॉट है। तो कोई भी बॉट जब हमारे कंटेंट को रीड करता है ना तो वो टेक्स्ट को और जो फॉर्मेटेड टेक्स्ट होता है उसको बड़ी आसानी से समझ जाता है। बट वहीं पर Images को जब समझने की बात आती है तो जो क्रॉलर्स होते हैं या बॉट्स होते हैं वो उतने कैपेबल नहीं हैं, और Images को समझना भी क्रॉलर के लिए ज़रूरी है, क्योंकि Images भी तो आपके कंटेंट का ही पार्ट है, तो ऐसा नहीं कि हम उसको इग्नोर कर सकते हैं। तो इसलिए जो Images का ऑल टेक्स्ट होता है, कहने का मतलब कि अगर इमेज है और इमेज को टेक्स्ट के थ्रू अगर हम एक्सप्लेन करना चाहें तो किस तरीके से एक्सप्लेन करेंगे, that is actually alternative text for that images.
तो उस इमेज को बेहतर तरीके से डिस्क्राइब करने के लिए हमारे पास जो ऑप्शन होता है that is alt text, alt description या ऑल्ट एट्रीब्यूट, आप कुछ भी इसको बोल सकते हैं, लेकिन ऑल्ट टैग आपको नहीं बोलना है। तो वो जो हमारा Alt text होता है वो हम कितने बेहतर तरीके से लिखें, कैसे हम उसको क्रॉलर फ्रेंडली बनाएं, कैसे हम उसको SEO फ्रेंडली बनाएं, ताकि जब बॉट हमारे उस Alt text को रीड करे तो वो समझ जाए कि इस Alt text का जो मतलब है वो क्या है, और उसको वो रिलेट कर पाए कि इमेज और Alt text एक ही डायरेक्शन में और हमारे वेब पेज का जो कंटेंट है वो सारे एक ही डायरेक्शन में, ताकि इंडेक्सिंग में जो हम चीज़ें चाहते हैं वो बेहतर तरीके से हो पाए। तो गाइज ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि Alt text एक इंपॉर्टेंट चीज़ है with regards to SEO also and with regards to the accessibility that we are providing to crawler. मतलब क्रॉलर को हम कितनी ईज प्रोवाइड कर रहे हैं कि वो हमारे कंटेंट को समझ सके। तो गाइज यहां पर अगर आप देखो तो जो सिंटेक्स है Alt text का वो आपको यहां पर दिख रहा होगा। जो सिंटेक्स होता है जैसे इमेज, उसके बाद सोर्स, जो भी इमेज का सोर्स होता है, और उसके बाद यहां पर ऑल्ट करके जो है ऑल्ट एट्रीब्यूट जो आ जाता है, और मुझे यहां पर जो मेरा Alt text होता है वो मुझे यहां पर लिखना होता है, जो कि बिल्कुल रिलेटेड होना चाहिए जो हमारी इमेज है या हमारी इमेज किस बारे में, उससे रिलेटेड हमारा जो Alt text है वो होना चाहिए। अगर आपको किसी इमेज का Alt text देखना है तो भी मैं बता देता हूँ। यहाँ पर जैसे हमारे सामने एक इमेज है, मैं राइट क्लिक इसके ऊपर करता हूँ, हम लोग यहाँ से इंस्पेक्ट के ऊपर जाएंगे और इंस्पेक्ट के ऊपर आप देख सकते हो ये इमेज का सोर्स है, जो पूरा लिंक आपको यहाँ पर दिख रहा है। उसके बाद इमेज की डायमेंशंस हैं, उसके बाद डेटा का सोर्स है, बट यहाँ पर अगर आप देखो तो ऑल्ट आपको दिख रहा है और ऑल्ट के आगे लिखा हुआ है इंडिया टाइम्स। तो अगर हम लोग समझने की कोशिश करें क्या एक बेहतर Alt text है, नहीं, ये एक बेहतर Alt text नहीं, क्योंकि यहाँ पर जो इमेज है वो एयरप्लेन की है, तो एयरप्लेन से रिलेटेड या इंडिगो एयरप्लेन से रिलेटेड जो हमारा Alt text है वो होना चाहिए। इमेज टाइटल में और Alt text में डिफरेंस होता है, इस बात को भी समझें आप। हम लोग यहाँ पर जो बात कर रहे हैं वो Alt text के रिगार्ड्स में बात कर रहे हैं। फिर से अगर ये मोटे-मोटे तौर पे समझने की कोशिश करें कि हमें Alt text की ज़रूरत क्यों पड़ती है, तो गाइस इसके दो मेन रीजंस, और भी रीजंस हो सकते हैं, बट दो मेन या प्राइमरी रीजन है। पहला ये कि for the purpose of accessibility, जो मैंने अभी आपको बताया कि क्रॉलर हमारी इमेजेस को या बॉट्स हमारी इमेजेस को बेहतर तरीके से समझ पाएं, तो जब कभी वो इमेज को नहीं समझ पाते, क्योंकि इमेज का कंटेंट क्रॉलर नहीं समझ सकता, क्रॉलर टेक्स्ट बेहतर तरीके से समझ सकता है, तो जब वो इमेज के ऊपर हमारे आएगा और इमेज नहीं समझ पाएगा तो फिर वो उस Alt text जो है वो हमारे इमेज की मीनिंग निकालने की कोशिश करेगा। अब एक और बात यहीं पर समझने की कोशिश करिए, जब उसे पता चल जाएगा, लेट से मेरे पास जो इमेज थी वो इस रिमोट की इमेज थी, अब क्रॉलर को पता चल गया कि इस इमेज का जो Alt text है वो लिखा हुआ है एसी रिमोट। अब कोई बंदा अगर गूगल के ऊपर जाता है तो अब क्योंकि क्रॉलर ने इस रिमोट के Alt text से समझ लिया कि ये जो रिमोट की इमेज है ये एसी रिमोट है, राइट, ये जो इमेज है इसका मतलब एसी रिमोट है, ये बात Alt text से क्लियर हो गई। उसने इस चीज को इंडेक्स भी कर लिया, इंडेक्स कर लिया अपने डेटाबेस के अंदर। अब कभी भी कोई भी यूजर, लेट से अगर कोई भी यूजर यहाँ गूगल के ऊपर जाता है और गूगल के ऊपर जाने के बाद वो यहाँ पर एसी रिमोट एंटर करता है और उसको एंटर करने के बाद वो इमेजेस वाले सेक्शन में जाता है यहाँ पर, तो यहाँ पर जो आप रिजल्ट देख रहे हो ये सारे जो रिजल्ट्स आपको एसी रिमोट के दिख रहे हैं, ये क्यों आपको दिख रहे हैं? ये इसलिए हमें दिख रहे हैं क्योंकि इन जो Images हैं इनको गूगल ने पहचाना है कि ये एसी रिमोट है। किस तरीके से पहचाना होगा? या तो इस इमेज के अराउंड कोई कंटेंट लिखा होगा जो कि एसी रिमोट के बारे में होगा, उस तरीके से गूगल ने इसको पहचान लिया, या फिर इस इमेज का जो Alt text वगैरह है वो एसी रिमोट वर्ड के ऊपर होगा, इसलिए गूगल ने इसको पहचान लिया कि ये जो है एसी रिमोट है, इंडेक्स कर लिया और उसका आपको रिजल्ट दे रहा है। कहने का मतलब कि अगर हम बात करें कि गूगल का सर्च इंजन किस तरीके से काम करता है, बिल्कुल लेमैन लैंग्वेज में कोई भी टेक्निकलिटी की बात ना करें तो भाई साहब जितनी बेहतर तरीके से आप गूगल के सर्च इंजन को बता पाओगे कि ये कंटेंट किस बारे में है, उतने ही बेहतर तरीके से वो उसको यूजर्स के सामने रख पाएगा। जब आप ही नहीं बता पाओगे गूगल को या गूगल के क्रॉलर को आप ही नहीं कन्विंस कर पा रहे हो कि ये मेरा वेब पेज किस बारे में, अगर ये चीज आप गूगल के क्रॉलर को ठीक तरीके से नहीं एक्सप्लेन कर पा रहे हो तो जब कभी कोई यूजर उससे रिलेटेड कोई क्वेरी करेगा तो क्रॉलर भी बहुत अच्छे तरीके से या जो गूगल है वो बहुत अच्छे तरीके से उसका रिजल्ट जो है वो नहीं शो कर पाएगा, राइट। तो ये सारे रीजंस हैं जिनकी वजह से हमें इन सारी चीज़ों की जरूरत पड़ती है। तो एक तो एसेसिबिलिटी वाला पूरा कंसर्न आपने देख लिया। सेकंड जो है, कई बार गाइस ऐसा भी होता है कि हमारे जो ब्राउजर्स हैं वो Images को रेंडर नहीं कर पाते, कोई भी रीजन हो सकता है, ब्राउजर का सारा कंटेंट जो है वो लोड हो गया लेकिन Images नहीं लोड हो पाई। तो ऐसे केसेस में जो हमारे Alt text होते हैं वो बहुत काम आते हैं और Alt text वहां पर वो लोड हो जाते हैं। तो अगर इमेज नहीं लोड हो पाई और Alt text लोड हो गया फिर भी हमें समझ में आ जाता है कि इमेज का क्या कॉन्टेक्स्ट है। तो गाइस ये दो मेजर या आप इसको ऐसे कह सकते हो ये दो प्राइमरी रीजंस हैं जिनकी वजह से हमें Alt text की जरूरत पड़ती है। बट SEO के रिस्पेक्ट में अगर हम बात करें तो पहला वाला रीजन जो एक्सेसिबिलिटी का है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। उसके बाद गाइज अगर हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें कि Alt text किस तरीके का होना चाहिए, तो सबसे पहली पॉइंट जो यहां पर आप देख सकते हो, be concise and be accurate. ऐसा नहीं बहुत ही लंबा चौड़ा आपने Alt text लिख दिया। अगर कैरेक्टर लिमिट की हम लोग बात करें तो यहां पर मैंने सिक्स्थ पॉइंट में यह भी मेंशन किया हुआ है कि अगर कैरेक्टर लिमिट के रिस्पेक्ट में बात करें तो 125 कैरेक्टर्स मोर देन इनफ है। कीवर्ड स्टफिंग आपको नहीं करनी है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कीवर्ड्स को Alt text में यूज कर लेते हैं। अब लेट से आपके वेब पेज के ऊपर 15 Images हैं, तो अब आप ये मत करो कि 15 की 15 Images के अंदर जो है आप अपने कीवर्ड्स को स्टफ कर दो, ये एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं है। और एक ही इमेज के अंदर भी आप अपने कीवर्ड्स को स्टफ कर दो, ये भी एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं है। आपको ये देखना है कि नेचुरली आप कीवर्ड को कैसे जो है पुट कर रहे हो। देखो कीवर्ड्स को कहीं पर भी मेंशन करने की बात होती है, मैं यहां पर Alt text जरूर समझा रहा हूं, बट चाहे वो आपका ऑन पेज का कोई भी एलिमेंट हो जहां पर आप कीवर्ड्स लिखते हो, चाहे वो टाइटल हो, चाहे वो डिस्क्रिप्शन हो, चाहे वो हेडलाइंस हो, आपको मेक श्योर करना है कि वो कीवर्ड्स हमेशा नेचुरली जो है वो, जो है वो वहां पर प्लेस किए जा सकें। ऐसा ना हो कि जबरदस्ती लग रहा है कि कीवर्ड्स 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 को ही हम लोगों ने भर दिया।
Avoid using image of photo of. कई बार हम लोग देखते हैं कि जैसे अगर इसी एसी रिमोट की बात कर रहे हैं हम लोग, तो यहाँ पर जो Alt text है वो लेट से मैंने यहाँ पर लिख दिया इमेज ऑफ एसी रिमोट, ये इस टाइप से। तो guys it's not a nice practice, ये गलत है। इमेज ऑफ तो ऐसे ही क्रॉलर समझ जाता है, वो इमेज के ऊपर आया वो इमेज है, तो आपको बताने की जरूरत नहीं कि ये इमेज है या फोटो है, you just write AC remote, ठीक है। जितना ज्यादा डिस्क्रिप्टिव होगे उतना अच्छा है। जैसे एक एग्जाम्पल मैंने लिखा यहाँ पर एसी रिमोट, एक यहाँ पर मैं एग्जाम्पल लिखता हूँ एसी रिमोट, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ लेट से एलजी, एलजी एसी रिमोट। तो ये वाला जो आप देख रहे हो सेकंड वाला एग्जाम्पल, ये ज्यादा कॉन्साइज है, ज्यादा एक्यूरेट है, कोई कीवर्ड स्टफिंग वगैरह इसमें नहीं है और ज्यादा डिस्क्रिप्टिव है, ज्यादा मीनिंग जो है वो इमेज को प्रोवाइड कर रहा है। अवॉइड रिडंडेंसी, रिडंडेंसी हमें नहीं रखनी है। जो मैंने अभी आपको एग्जांपल बताया है कि ऐसा नहीं कि इस इमेज के अंदर भी वही आपने Alt text डाल दिया, दूसरी इमेज के अंदर भी वही Alt text डाल दिया। तो अगर डिफरेंट डिफरेंट Images हैं तो उनके जो Alt text होंगे वो भी डिफरेंट होंगे, उनके जो मतलब होंगे वो भी डिफरेंट होंगे, तो आपको एक जैसे नहीं रखने। Don't be too small और too long, be descriptive but to the point. Relevancy with images matter. देखो डिस्क्रिप्टिव तो होना है बट टू द पॉइंट होना है, ऐसा नहीं बार बार कीवर्ड्स या बिना मतलब की जो है लंबी चौड़ी आप कहानी जो है वो लिखते जा रहे हैं, it's not fine, right guys. हम लोग बात तो कर रहे हैं Alt text की और इसकी बात करी कि Alt text एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर हमारे पास कुछ Images हैं तो उनके Alt text होने चाहिए। बट गाइस एक और चीज़ मैं प्रैक्टिकली आपको बताता हूँ, जब कभी भी आप Alt text जो है उनको ऑडिट कर रहे होंगे, या लेट से आपके पास एक वेबसाइट आती है, आप उस वेबसाइट का ऑडिट कर रहे होते हैं और किसी टूल के थ्रू, किसी भी टूल के थ्रू अगर आप उस वेबसाइट का ऑडिट कर रहे होते हैं तो आप देखते हैं वो टूल आपको बताता है कि इस पर्टिकुलर पेज के अंदर जितनी भी Images है ना उनके जो है Alt text गायब है। अब आप क्या करते हो, आप सभी Images के Alt text लिखना शुरू कर देते हो, अच्छी चीज़ है। बट गाइस कई बार ऐसा होता है कि कुछ ऐसी Images होती हैं जिनके Alt text की ज़रूरत ही नहीं होती है। अब ये कौन सी Images होती हैं गाइस, कुछ Images जो डेकोरेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, जैसे कहीं पर एरो लगाया गया है, ठीक है, या कहीं पर कोई लोगो मेंशन है, या कहीं पर कुछ ऐसी Images हैं जो डेकोरेटिव पर्पस है, जिनका कोई जो है पर्पस नहीं है, बस केवल उनको इसलिए वहां पर मेंशन किया गया है या उनको इसलिए लगाया गया है ताकि थोड़ा सा वेब पेज जो है वो सुंदर लगे। कई बार हम लोग ऐसे जो है Images उनको यूज करते हैं। तो अगर हम उस टाइप की Images को यूज कर रहे हैं जो डिस्क्रिप्टिव पर्पस से हैं, तो गाइज वहां पर हमें Alt text की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आप वहां पर केवल और केवल जो आपका Alt text है जो आप यहां पर देख रहे हो, जैसे यहां पर मैंने डांसिंग लिखा हुआ है, तो इस डांसिंग को आप हटा सकते हो, बट ऐसा नहीं कि आप ऑल्ट को हटा दो, उसको यहां पर नन रखो आप। तो इस पर्टिकुलर केस में ये बोला जाता है कि Alt text जो है वो नन है। कहने का मतलब ये कि जैसे यहां पर इमेज सोर्स होगा, ठीक है, और उसके बाद जो आपकी इमेज होगी लेट से जेपीजी, ये होगा और उसके बाद ये तो लिखा रहेगा बट इसके अंदर आप कुछ भी नहीं रखोगे, ये हमारा ब्लैंक होगा। तो अगर ये ब्लैंक है विच मीन्स दैट कि इस वाली इमेज के Alt text की रिक्वायरमेंट नहीं है। बट ये किस केस में आप करोगे? जहां पर जो इमेजेस हैं वो डिस्क्रिप्टिव पर्पस वगैरह से हैं। तो गाइस अब कुछ एग्जांपल्स की बात कर लेते हैं, उसके बाद प्रैक्टिकली देख भी लेते हैं कि अगर हमें कहीं पर Alt text लिखना है तो किस तरीके से लिखा जाएगा, राइट। तो यहां पर एक मेरे पास एग्जाम्पल है। अब आप देख रहे हो it's a football ground, right. तो जो पहला इसका एग्जाम्पल लिखा हुआ है it's it's written over here stadium. केवल और केवल मैंने Alt text में क्या लिख दिया, stadium. It's not a good practice, अच्छी चीज नहीं है, it is not recommended. Second आ जाओ, football stadium not recommended. Crowded football stadium और stadium which is a crowded football stadium, कौन सा आपको ठीक लग रहा है? मुझे तो थर्ड वाला ठीक लग रहा है, थर्ड ही वाला ठीक है। फोर्थ वाले में प्रॉब्लम क्या है? अब बोलोगे फोर्थ वाला भी तो ठीक है, पूरी तरीके से डिस्क्राइब करा, नहीं, स्टेडियम स्टेडियम बार बार यूज करने की जरूरत नहीं है। क्राउडेड फुटबॉल स्टेडियम ने ही हमारे मैसेज को कन्वे कर दिया। क्राउडेड फुटबॉल स्टेडियम ही अगर हम मेंशन करते हैं तो हमारा काम हो गया। तो गाइस इस तरीके से हम लोगों को हमारे जो Alt text हैं उनको लिखना है। और जो मैंने एक पॉइंट आपको बताया इसको बिल्कुल आप ध्यान रखिएगा कि हर इमेजेस के Alt text नहीं होते हैं। कई बार बहुत सारे लोग जो है ना इस चीज़ को देखने लगते हैं कि कोई भी इम-, जो इमेज है for the purpose of let's say decoration के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ एरो या कुछ भी बना हुआ है तो वो उसका भी Alt text लिखने की कोशिश करते हैं, which is actually not recommended, right. तो यहाँ पर मेरे पास वर्डप्रेस का, अ, जो है बैकएंड है वो भी ओपन है। सो गाइस यहाँ पर मैं एक इमेज को ऐड करता हूँ और आप लोग देखेंगे कि उस इमेज का जो Alt text है हम लोग किस तरीके से रख सकते हैं, राइट। तो मैं प्लस के ऊपर क्लिक करूंगा, मैं इमेज यहाँ से एक ऐड कर देता हूँ। लेट से मैं अगर अपलोड पे जाऊँ और यही मेरे पास जो इमेज है मैं इसी को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो जैसे ही आप इमेज को यहाँ पर सेलेक्ट करोगे, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पर राइट साइड में आपको Alt text का ऑप्शन दिख रहा है। कोई इमेज जिसका आपको Alt text नहीं लिखना है या उसके Alt text की जरूरत नहीं है, आप कुछ भी नहीं करोगे, सिंपली यहाँ पर उसको ब्लैंक छोड़ दो। बट जैसा मैंने बताया कि फिर टूल जब ऑडिट करेंगे ना तो वो आपको जरूर नोटिफाई करेगा कि इस वेब पेज की दो इमेजेस के ऊपर Alt text नहीं है। तो आपको परेशान नहीं होना है, आपको मेक श्योर करना है कि Alt text किस जो इमेज है उसके ऊपर नहीं है और उसके ऊपर जरूरत है या नहीं। तो यहाँ के लिए अगर मुझे Alt text लिखना होगा तो मैं लिख दूंगा, यहाँ पर लिख सकता हूं मैं यहाँ पर जैसे Umar Tazkeer teaching Facebook ads, इस तरीके से मैं जो मेरा Alt text है वो लिख सकता हूँ। तो ये तो गाइज आई बिलीव अभी आपको सारी क्लियरिटी हो गई होगी कि Alt text क्या होते हैं, ऑल टैग नहीं होते, alt text, alt attribute, alt description तक तो ठीक है, बट ऑल टैग नहीं होते हैं। किस तरीके से आपको Alt text लिखने चाहिए, इन सारी चीज़ों की आपको क्लियरिटी हो चुकी होगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं। Digital Marketing से रिलेटेड प्रीमियम, इन डेप्थ और जेन्युइन कंटेंट आपको इस पर्टिकुलर चैनल के ऊपर मिलता रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.